नमस्कार, आप देख रहे हैं New India Live और आपके साथ मैं हूं सलोनी शिवा। सबका साथ और सबका विकास की बात करने वाली सूबे की योगी आदित्यनाथ और केंद्र की मोदी सरकार ने स्वच्छता और विकास के नाम पर विभिन्न योजनाओं के माध्यम से आमजन को विकास की मुख्य धारा में लाने का कार्य किया है। एक और जहां पूरा भारत आजादी के अमृत महोत्सव को मना रहा है, वहीं आज भी गांव में आमजन अपने मूलभूत सुविधाओं के अभाव में जूझ रहे हैं, जो देश के लिए एक विडंबना कही जा सकती है। जनपद देवरिया के विकास खंड बैतालपुर अंतर्गत सिरजम देई गांव में आज भी अनुसूचित जाति के लोग नारकीय जीवन जीने को बाध्य हैं। ग्रामीणों ने ग्राम प्रधान पर मनमानी और पक्षपात करने का आरोप लगाया है और आरोप लगाते हुए कहा कि प्रधान हम लोगों को विकास कार्य से बहिष्कृत कर दिए हैं। हमारे घर को आने जाने के लिए रास्ता बहुत खराब स्थिति में है। इन रास्तों से दोपहिया वाहन से भी आना दुश्वार है। सड़कों पर गंदगी और जलजमाव बना हुआ है। गंदा पानी निकासी की कोई व्यवस्था नहीं है। ग्रामीणों ने बताया कि हमारी समस्या का समाधान भी करने वाला कोई नहीं है। अब इस समस्या को लेकर खुद ग्रामीणों ने क्या कुछ कहा, पहले आपको वो सुनाते हैं।
समस्या ये बा हमनी के पानी वाले परेशानी बना ली के आ हई रोड देखते बानी कैसन रोड बा बारिश होता चाहे ओंगा ना नलका के पानी ए, सब रोडे में लागताटे हबड़ा होताटे हमनी दुआरी सामने।
हाँ।
क्या सच्चाई बहुत प्रॉब्लम इधर पानी लग जाता है बरसात में।
तो कैसे आना जाना होता है?
आना जाना है तो उसी में आते जाते हैं प्रॉब्लम ज़्यादा है। गाड़ी की भी दिक्कत है गाड़ी नहीं निकल पाती है रोड पे।
कहना हमारा यही है ग्राम प्रधान थोड़ा भी रुचि नहीं है इस मोहल्ले के लिए गाँव के लिए।
तनिको नहीं लेनी कि मनो के हमनी दुआरी सामने गड्ढा गुड्ढी लगता पानी बरसात है।
रुचि नहीं है कि यहाँ काम हो।
फिर क्यों नहीं रुचि है?
केवल जात यह केवल जातीयता है उनके अंदर।
आपने पूछा उनसे?
जहाँ जाति के लोग हैं वहाँ काम होगा, जहाँ जाति के लोग नहीं हैं वहाँ नहीं काम होगा।
सर ऐसा है कि हम लोग को तो नाली भी नहीं है यहाँ पर। और बरसात में थोड़ा सा भी पानी लगता है तो ठेहुन पानी लग जाता है, हम लोग हेल्थ के बहुत प्रॉब्लम होती है यहाँ से जाने वाने के लिए। और महिला के लिए और प्रॉब्लम होती है। अब आप देख ही रहे हैं, सामने ही देख लीजिए, मेन सड़क है, लेकिन हम लोग के जाने वाने के लिए ठीक से रास्ता नहीं है। दो पहिया लेकर नहीं जा पाएँगे इधर से हम।
ग्रामीणों की इन समस्याओं को सुनकर एक बात तो साफ हो गई है कि बीजेपी सरकार भले ही सबका साथ सबका विकास के तमाम दावे कर ले, पर इसकी जमीनी हकीकत कुछ और ही है। इसी के साथ फिलहाल अभी के लिए दे मुझे इजाजत। देश और दुनिया से जुड़े तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें हमारे साथ और देखते रहें New India Live.